दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। आप देखिए, आप पार्टी जो है इस समय आप पार्टी का गुट, केजरीवाल का गुट अपने अस्तित्व को बचाने के लिए और केजरीवाल अपने को बचाने के लिए अपनी पूरी राजनीतिक शक्ति उन्होंने अपने गुट की पूरी लगा दी। पूरे देश में प्रदर्शन कर रहे हैं, जबकि पूरे देश में पार्टी के कार्यकर्ता भी नहीं हैं। आज भाजपा कार्यालयों पे, पूरे देश के सभी मुख्यालयों पे, 20 राज्यों पे इन्होंने प्रदर्शन की प्लानिंग की। कल रात से लगे हुए हैं, लगातार सब जगह फोन कर रहे हैं कि हर हाल में भाजपा के जिन जिन जिलों पे मुख्यालय हैं उनके बाहर प्रदर्शन करिए। कई प्रदेशों में कोई भी आदमी इनका तैयार नहीं हुआ, तमाम जगह सन्नाटा छाया हुआ, पूरे यूपी में, पूरे मध्य प्रदेश में, सभी जगह कोई भी कार्यकर्ता नहीं आया और ये पूरा कल रात से लगे हुए, इनकी प्लानिंग पहले से थी। ये देखिए हल्ला बोल इन्होंने दिया है भाजपा मुख्यालय पर आपका हल्ला बोल। ये देखिए भाजपा मुख्यालयों पे आपका हल्ला बोल कार्यक्रम लिखा है इन्होंने, साथ में कार्यकर्ताओं को इंस्ट्रक्शन कल से दे दिया है, करो या मरो। इस समय पोजीशन ये है पार्टी के। वहीं पार्टी के कार्यकर्ता कह रहे हैं भाई ये केजरीवाल जी अपने लिए करा रहे हैं, पार्टी के लिए नहीं। जबकि पार्टी के जो केजरीवाल गुट ये कह रहा है कि पार्टी को बचाना है। आप पार्टी के कार्यकर्ताओं का ये कहना है कि पार्टी बच जाएगी, केजरीवाल इस्तीफा दे दें। और पूरी आपको बतलाना है, Congress का भी यही कहना है, इनका साथ इसलिए संसद में नहीं दिया इंडी गठबंधन ने कि केजरीवाल इस्तीफा दे दें। अब देखिए साढ़े ग्यारह बजे का इनका प्रदर्शन का है, ये पूरे तैयारी में लगे हैं। आतिशी जी और सुनीता केजरीवाल ऑपरेट कर रहे हैं, पूरा शीश महल से सब ऑपरेट हो रहा, मगर पूरे देश में कार्यकर्ता इनका नहीं निकल रहा। इसके पहले आपको बता दें, जिस समय सीबीआई रिमांड, जब सीबीआई जेल पे गई थी तिहाड़ जेल में इनसे पूछताछ के लिए जब रिमांड पे, तो भी आप समझ लीजिए इनका कार्यकर्ता नहीं आया। इन्होंने पूरी रात कोशिश की, पूरी पार्टियों से इन्होंने रिक्वेस्ट की आतिशी मार्लेना जी के अनशन पे, और उस समय जिस समय पूछताछ करने गई थी, पार्ट किसी भी पार्टी का कोई व्यक्ति ना इनके अनशन में आया ना ही उस पे आया। अभी अलग थलग पड़ गए, इसलिए आखिरी जो है ये किसी तरह से अपने को पूरे देश में दिखलाना चाह रहे हैं कि मैं नेशनल लेवल का हूँ, मेरा साथ चाहिए होगा आपको। अब देखिए BJP का ईडी सीबीआई द्वारा केजरीवाल की साजिशन गिरफ्तारी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन, जुल्म के आगे सच्चाई नहीं झुकेगी, ये भी नारा क्या दे रहे हैं केजरीवाल जी की सबसे बड़ी जो खूबी है जिसके बल पे राजनीति है, शब्दों का चयन इतना जबरदस्त होता है, शब्दों की बाजीगरी में इनकी वास्तव में सियासत चलती है, शब्दों की बाजीगरी में सियासत चलती है। जमाना चाहे जिस ओर चले पर केजरीवाल की अलग अदावत चलती है।
यह नारा क्या दिया, जुल्म के आगे सच्चाई नहीं झुकेगी। अब देखिए पार्टी के जो है वो अभी इन्होंने संसद में भी किया था। मेन बात ये आ गई है कि harbhajan singh जी ने कुछ दिनों पहले कह दिया था सांसद इनके कि भाई देश के खिलाफ या उस तरह के मामले पे हम साथ नहीं दे पाएंगे। उधर राघव चड्ढा ने बहुत स्पष्ट रूप से, इसीलिए राघव चड्ढा बाहर चले गए थे और बाहर जा कर के, और यही Swati maliwal जी चली गई थी। जब Swati माल जी, maliwal जी आई तब ये राज्यसभा का इस्तीफा दिलाना चाहते थे। राघव चड्ढा से भी इनके के इशारे पे, Arvind kejriwal के इशारे पे उनको लातों से घूसों से पीटा गया, उनके शर्ट खींची गई। इतना बुरा कांड हुआ कि पूछिए नहीं। इन सब से कार्यकर्ता बहुत ज़्यादा प्रताड़ित है। अभी जो इन्होंने धरना दिया तो तीन लोग नहीं आए। दूसरा और जो राज्यसभा सदस्य इनके थे वो भी विरोध में थे, वो भी नारे नहीं लगा रहे थे। मजबूरी में चूंकि व्हिप जारी हो सकता था इसलिए वो आए थे मजबूरी में। तो पार्टी एक्चुअली में टुकड़ों बट गई, केजरीवाल गुट अपना अस्तित्व बचाने के लिए। वहीं आप पार्टी के कार्यकर्ताओं का स्पष्ट कहना है कि आज के दिन क्यों, हकीकत इसमें यह है आज उनकी राउज एवेन्यू कोर्ट में तारीख है और तारीख में खास तौर से जो विशेष जज अमिताभ राव, रावत जी की अदालत में होने की संभावना है। आपको बता दें सीबीआई इनका क्या कहना है, उनके पास प्रूफ मिले हैं। कोरोना में जब मौत हो रही थी तब इन्होंने ये घोटाला किया था और उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की थी, अभिषेक बोइनपल्ली को दी थी और अभिषेक बोइनपल्ली ने विजय नायर के माध्यम से मनीष सिसोदिया के पास भेजी थी और इस पर चर्चा के लिए कोई बैठक नहीं बुलाई गई। अब केजरीवाल इसमें फंस रहे हैं, बैठक क्यों नहीं बुलाई, आप चीफ मिनिस्टर थे। इधर इन्होंने ये भी कहा है कि, कि केजरीवाल जी ने इशारों से कि हम नहीं, जो मंत्री थे वो जिम्मेदार थे, ये उनकी नीति थी, शराब नीति जो नई पॉलिसी उनकी नीति थी, ये इन्होंने क्या किया, अपनी बला उनके टालने की कोशिश की। मगर इसमें जो ये प्रूफ मिला है कि बाकायदा बोइनपल्ली जी को, अ, रिपोर्ट दी गई, उन्होंने विजय नायर के माध्यम से मनीष सिसोदिया को भेजी और चर्चा नहीं की, बैठक नहीं की। इसमें Arvind kejriwal दूसरी तीन दिन की रिमांड में काफ़ी कुछ ऐसे सबूत पेश किए गए हैं जिसमें Arvind kejriwal हिल गए। इसीलिए आपने देखा होगा Arvind kejriwal के चेहरे से अब वो आ गई है बात जैसे वो कल्पित हों, और उनके चेहरे से साफ जाहिर होता है कि अब वो वहीं आप पार्टी के कार्यकर्ता delhi वालों का कह रहे हैं, कहना है ये बिल्कुल आम आदमी लग रहे थे, जैसे आम आदमी ओरिजिनल आम आदमी होता है उस तरह से केजरीवाल लग रहे थे जब इनको रिमांड पे कोर्ट रूम में पूछा गया। अब सबूत ऐसे मिल गए तो केजरीवाल जी ने इशारा किया, चूंकि इनकी वाइफ को वकील को आधे घंटे मिलने का है, इशारा किया कि अब जो माहौल है वो काफ़ी वो है, इन लोगों के पास सबूत मिल गए, इसलिए आज अगर प्रदर्शन किया जाए, आज राउज एवेन्यू कोर्ट में इनको पेश किया जाएगा।
तब ये दबाव बनाएंगे कि पूरे देश में लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, पूरे देश में हो हल्ला हो जाएगा। दूसरी बात, ये केजरीवाल जी अपने गुट को बचाना चाह रहे हैं। मैं आपको बता दूं, 16 फरवरी 2023 को पहली बार इनको जो था गवाह के तौर पे बुलाया गया था और इनके ऊपर 14 महीने बाद सीबीआई चुप इसलिए रही कि एक मुख्यमंत्री थे, उधर चुनाव था, इसके पहले इन्होंने विपश्यना का कह दिया, फिर ये और चुनाव प्रचार में 4 राज्यों चले गए। अगर उन 4 राज्यों के चुनाव प्रचार में भी अगर इनको हिरासत में ले लिया जाता या रिमांड में लिया जाता तो ये कह देते हैं हमारा चुनाव प्रभाव, ये कह ही रहे थे पहले से, इसलिए उन्होंने भलमन साहत की और इनका सम्मान दिया। परंतु इनके सम्मान देने के बाद ईडी के भी 10 सम्मान पे ये नहीं गए और इनको कोर्ट ने भी इस बात पे काफ़ी कुछ फटकारा। अब आपको बतलाना है कि इनका कुल मिलाकर के टाई टाई फिस हो गया। ये आदमियों को बुला रहे हैं अपनी गाड़ियों से, अपने कन्वेंस से, हर तरह की सुविधाएं दी जा रही हैं, उसके बावजूद भी लोग नहीं आने। 22 राज्यों के लिए इन्होंने कहा था। और सबसे जो ज़्यादा बात आ रही है वो कि सबूत मिल गए हैं सीबीआई को काफ़ी, और ये इन्होंने मैसेज भेजने के बाद अब है क्या कि ट्रायल कोर्ट में जो न्याय बिंदु ने जो वो किया था इनको जमानत का, उसका हाई कोर्ट ने भी सुप्रीम कोर्ट में भी उसमें फटकार लगी हुई है। और ये अब मामले को सिर्फ एक दबाव बना रहे हैं और अपने को पार्टी ये कह रही है, पार्टी के कार्यकर्ता, ये पार्टी के लिए नहीं है, ये सिर्फ केजरीवाल अपने लिए कर रहे हैं आज के लिए। एकाएक निर्णय लिया जाना, पार्टी की न कोरम बुलाई गई न कुछ। केजरीवाल के गुट ने क्या किया है कि पार्टी में 3 जो वरिष्ठ लीडर हैं जो पार्टी के संस्थापकों में हैं, उसमें पार्टी की बुनियाद है, उसमें राघव चड्ढा जी प्रमुख रूप से, Swati maliwal जी और harbhajan singh जी, इन लोगों को ये लोग चूंकि इंटरेस्ट नहीं लेना है, कोई भी देशद्रोही या उस तरह की बात होती है तो खिलाफ है। harbhajan singh ने स्पष्ट कह दिया था मैं खालिस्तान का समर्थन नहीं करूंगा, और ख़ास तौर से वो उस वाले कांड से जो खालिस्तानियों के समर्थन से तब से वो नाराज़ चल रहे हैं। पार्टी के कुछ कार्यकर्ता केजरीवाल, सुनीता केजरीवाल के इशारे पे इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने की, इनको हटाने के लिए और इनका विरोध कर रहे हैं। हकीकत है बहुमत पार्टी में इनके साथ है। और जो दूसरा जो शक्तिशाली गुट है कि सुनीता जी और Arvind kejriwal के अलावा जो शक्तिशाली गुट है वो ये कह रहा है केजरीवाल इस्तीफा दे दें। Congress के नेताओं ने भी इशारा दिया, इंडी गठबंधन ने, कि बेटर होगा कि Arvind kejriwal जी इस्तीफा दे दें, मुख्यमंत्री पद से अपनी पार्टी के किसी को बना दें। तो हकीकत ये कि आज इस पे बात भी होने जा रही थी, और इसमें लोग वार्ता करते, कोई हल निकलता। उसके पहले केजरीवाल की मिशन ने तुरुप का कर इक्का रख दिया और ताकि ये लोग बात ना कर पाए, पार्टी के अंदर कोई हमारे खिलाफ बगावत ना हो, इसलिए इन्होंने ऐसा किया। आज राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश भी किया जाएगा और पेश करने पे एक तो ये दबाव, दूसरा ये, तीसरा पार्टी को बचाना, चौथा Arvind kejriwal जी को आज रिमांड में भी लेगी सीबीआई। अभी पाँच दिन का मांगा था, तीन दिन का मिला था। हो सकता है ये निश्चित तौर पे आज रिमांड वो तीन दिन की और मांगेंगे या पाँच दिन की मांगेंगे तो तीन दिन, ताकि रिमांड न मांग पाए, उस पर दबाव, Arvind kejriwal छूट जाए इस पे दबाव, तीसरा ये जो विद्रोह होने जा रहा था इनके इस्तीफा बच जाए, ये इसलिए किया गया। कुल मिलाकर के ये Arvind kejriwal की व्यक्तिगत लड़ाई है शराब दलाली की। शराब में उन्होंने वो की, उसके सबूत दिए गए। पार्टी के कार्यकर्ताओं कहना मुझे क्या मिला तो मैं क्यों जाऊं, इसीलिए इनके सब जगह के प्रदर्शन बिल्कुल फ्लॉप हुए और प्रदेशों में और मुख्यालयों में कोई गया नहीं। delhi में कल से कोशिश कर रहे हैं, गाड़ियां भेज रहे हैं, मगर कुल मिलाकर के सब फ्लॉप हुआ। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।